नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 2014 का सवाल है। क्वेश्चन से in a region potential is represented by V हमें x y z का फंक्शन दे रखा है, six x minus eight y minus sorry six x minus eight x y minus eight y plus six y z, where v is in volt, x y z are in metre. सवाल ये, the electric force experience by a charge of two coulomb situated at one comma one comma one क्या होएगा? सिंपल uh, सवाल है। इसको हम ऐसे देखेंगे कि जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड है uh, उसको हम uh, लिखते हैं minus times del V by del x i cap minus del V by, तो ये प्लस हो जाएगा, del y j cap plus del V divide by del z k cap, right. और ये आपका पार्शियल डिफरेंशिएशन है। इसका मतलब ये है कि जब हम del V by del x कर रहे हैं तो जो भी आपका वी है उसको हम सिर्फ और सिर्फ x का फंक्शन मानेंगे और सिर्फ x पे डिफरेंशिएट करेंगे। यहाँ पे सिर्फ y का फंक्शन मान के डिफरेंशिएट करना है, बाकी चीज़ों को आप कांस्टेंट मान, मान सकते हैं। सो, इसकी वजह से जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगी, पहले v लिख लेते हैं। V जो हमें दिया हुआ है x y z का फंक्शन वो है six x minus eight x y, उसके बाद प्लस minus eight y plus six y z, y z हाँ सिक्स वाई जेड, ऑलराइट। तो इसको जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड का जो फंक्शन आएगा, माइनस साइन बाहर ले लेते हैं। इसको जब आपने डिफ्रेंशिएट किया है सिर्फ और सिर्फ एक्स पे, तो इसकी वैल्यू आएगी, आ, ये होएगा सिक्स माइनस एट वाई, ये ज़ीरो हो जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा आई कैप प्लस इसी चीज़ को अब हम वाई पे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो पहले वाली टर्म ज़ीरो हो जाएगी, दूसरे वाली टर्म रहेगी माइनस एट एक्स, ये वाली टर्म रहेगी माइनस एट और ये वाली टर्म रहेगी plus six z j cap plus, अब इसी को जब z पे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये, ये और ये तीनों ज़ीरो हो जाएंगे और ये वाला बचेगा सिक्स वाई के कैप। ये आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू हो गई। नाउ हमें बताना है फोर्स क्या होएगा on a charge of two coulomb. तो आपका जो फोर्स होएगा on a charge of two coulomb वो होएगा, फोर्स को हम लिखते हैं Q E, so it will be Q multiplied by electric field का मैग्नीट्यूड। और आपको ये बताना है इसकी लोकेशन दी हुई है one comma one comma one पे, तो यहाँ पे हम one comma one comma one की वैल्यू रख देंगे, ठीक है। एट हमें बताना है वन कॉमा वन कॉमा वन, तो x y z ये तीन वैल्यू हम यहाँ पे रख देंगे। तो आपका जो फोर्स आएगा that will be equal to twice multiplied by electric field. अच्छा, इसका माइनस बाहर रख लेते हैं, so this will be equal to minus two. अब हमने यहाँ पे वन कॉमा वन रखना है, सो ये आपकी वैल्यू हो जाएगी सिक्स माइनस टू, चलो पूरा लिख लेते हैं, six minus eight i cap, इसका मैग्नीट्यूड अभी लेना है हमने, ठीक है, सिक्स माइनस टू ये आई कैप, यहाँ पे वन वन रखा तो ये हो गया प्लस एटीन, सिक्सटीन, Minus sixteen plus six J cap plus six K cap, है ना। और इसका मैग्नीट्यूड अभी लेना है तो एफ की जो वैल्यू हो गई that will be equal to minus two, और ये अपना बचेगा अंडर रूट ऑफ, इसका अंडर रूट लेंगे आप तो ये बचेगा टू आई कैप, इसका जब अंडर रूट लेंगे तो ये बनेगा टू स्क्वायर प्लस ये बचा आपका टेन, टेन का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर, ये आपका मैग्नीट्यूड आ जाएगा। सो टू का स्क्वायर बना फोर, टेन का स्क्वायर बना हंड्रेड, सिक्स का स्क्वायर बना आपका थर्टी सिक्स, तो ये बन गया आपका under root forty, sorry under root one forty. तो two multiplied by under root of one four zero. अब हमें यहाँ पे अंदाज़ा लेना होएगा कि अंडर रूट वन फोर ज़ीरो क्या है। सो वन फोर ज़ीरो में से अगर आप फोर बाहर निकाल लें तो ये four into third four into thirty five लिख सकते हैं। तो बाहर इसकी वैल्यू आके फोर की वैल्यू हो जाएगी four multiplied by under root of thirty five. So based on this हम कह सकते हैं कि option number D four root thirty five would be the right answer. Just in case अगर कोई आपसे ये और पूछने लगे कि इंस्टेड ऑफ अंडर रूट थर्टी फाइव है या मान लो हमें डेसिमल में वैल्यू दी हो और हमें फिर अंदाज़ा लेना हो, सो एक यहाँ पे एक टिप आप यूज़ कर सकते हैं कि अंडर रूट थर्टी फाइव थोड़ा सा छोटा होएगा अंडर रूट थर्टी सिक्स के। अंडर रूट थर्टी सिक्स होता है छः और सिक्स फोर जो होएगा थर्ड सिक्स फोर जो होएगा ट्वेंटी फोर, छः चौक चौबीस, हाँ, तो ट्वेंटी फोर से थोड़ी सी कम जो वैल्यू होएगी that would be your answer in that case. हाँ।